नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर जिसका नाम है Parikshita Academy. और आज हम बात करने वाले हैं जीव विज्ञान या Biology के अंतर्गत कोशिका के संरचनात्मक संगठन के बारे में, या कहे स्ट्रक्चरल आर्गेनाइजेशन of the cell. किसी भी सेल का बेसिक क्या स्ट्रक्चर होता है, उसके अंदर कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं जिससे मिलकर वो बना होता है, वो सब कुछ हम देखेंगे। उसके पहले आपको बता दें, जीव विज्ञान का यह टॉपिक है और विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम, सिविल सर्विसेज और जितनी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है सभी में बायो के सेक्शन से अगर क्वेश्चन आते हैं तो ये भी जो है सिलेबस में शामिल होता है, ये वाला टॉपिक भी। तो आइए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आइए तो हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कोशिका के संरचनात्मक संगठन की। इसके पहले आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप भी जीव विज्ञान Biology को समझना चाहते हैं एकदम बेस से, ज़ीरो से, तो बिल्कुल हमने इसके बिगनिंग से ही वीडियो अपलोड किए हुए हैं। इसके पहले हमने जो है दो वीडियो अपलोड किए हुए हैं, जिसमें हमने पहले वीडियो में जनरली सेल के बारे में बिल्कुल आसान शब्दों में बताया है। Then second video में हमने टाइप्स ऑफ द सेल्स की बात करी है, विभिन्न प्रकार के सेल की बात करी है, और ये हमारा कोशिका वाले टॉपिक में तीसरा लेक्चर है, राइट। तो बिल्कुल हम आगे बढ़ते हैं, लेकिन इसके पहले आपको थोड़ा सा इसका डेफिनेशन बताना चाहेंगे कि एक्चुअल में कोशिका या सेल क्या होती हैं। ये सब कुछ होती है, बायोटिक जो भी कंपोनेंट होते हैं उनके लिए सब कुछ होती है कोशिका। ये जीवों की संरचनात्मक तथा कार्यात्मक इकाई है कोशिका। लुविन तथा सिकेविट्स के अनुसार आखिर में ये कहा कि एक्चुअल में कोशिका की सही डेफिनेशन हम क्या कहेंगे, तो लुविन और सिकेविट्स ने बताया कि पारगम्य झिल्ली से घिरी हुई। पारगम्य झिल्ली क्या होती है, तो जो कोशिका जब हम पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि इसके बाहर एक प्लाज्मा मेंब्रेन होती है जो कि अर्ध पारगम्य की तरह काम करती है, अर्थात इसके बाहर और अंदर से जो है पदार्थों का आवागमन हो सकता है, सिलेक्टिव पदार्थों का। तो पारगम्य झिल्ली से घिरी हुई जैविक क्रियाओं की ऐसी इकाई कोशिका है जो जीवित यंत्रों से मुक्त माध्यम में स्वयं प्रजनन कर सकती है, अर्थात ये जो होती है अपने ही समान दूसरी कोशिका भी बनाती है, इसे ही हम सेल कह, कहते हैं। आपने देखा होगा कि एक छोटा सा बच्चा है, कुछ समय बाद वो ग्रोथ करके बड़ा हो जाता है, या कोई पेड़ हो वो ग्रोथ करने के बाद बड़ा हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कोशिका में जनन की क्षमता होती है, ठीक है। ये अपने आइडेंटिकल कई सेल्स बनाती है जिससे कि ग्रोथ होती है। तो बिल्कुल वही है कोशिका। और कोशिकांग क्या होते हैं, जिसको हम कहते हैं सेल ऑर्गन। तो कोशिका जिन भी घटकों से मिलकर बनी होती है उनको हम क्या कहते हैं, कोशिकांग कहते हैं। और सबका अपना अपना एक विशिष्ट कार्य होता है।
इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की हम थोड़ी यहाँ पर बात करना चाहेंगे, जिसकी खोज की थी नॉल एवं रस्का ने। ठीक है, हमें पता है जब सरल सूक्ष्मदर्शी की खोज हुई तो इसका एक्सपेरिमेंट किया था किसने, रॉबर्ट हुक ने, और वो देखने चले थे कि जो सिंपल माइक्रोस्कोप है ये कितना मैग्नीफाइंग है या कितना सूक्ष्म वस्तुओं को देख सकता है। तो उन्होंने कॉर्क की सेल में कुछ सेम सिमिलर आइडेंटिटी के कुछ ब्लॉक्स देखे जिसको उन्होंने कोशिका नाम दिया और फिर हम कहें कि उन्होंने ही कोशिका की खोज करी। फिर इसी प्रकार का प्रयोग जब संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की खोज हुई तो कर रहे थे एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक, और जो कि इसकी कंपैरिजन में 200 गुना वस्तुओं को बड़ा करके देख सकता था। तो उन्होंने इस चक्कर में जो है पहली ज्ञात जीवित कोशिका खोजी जिसको जो थी जीवाणु की, वायरस की। इसीलिए एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक को फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, तो इन्होंने काम किया। अब जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप आ गया जिसकी खोल की थी नो, नो, खोज की थी नॉल एम रस्का ने, तो ये क्या करता है, किसी भी वस्तु का दो लाख गुना बढ़ा करके देख सकता है। आप सोच सकते हैं दो लाख अपने आप में कौन सा डिजिट होता है। तो जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज हुई और उन्होंने पर्टिकुलर एक कोशिका का अध्ययन किया तो उन्होंने देखा कि को जो कोशिका होती है कहने में वो एक है, लेकिन उसके अंदर कई जो होते हैं विभिन्न अलग प्रकार के अंग होते हैं जिनका अपना एक विशिष्ट कार्य होता है। ठीक है, उनका अपना विशिष्ट कार्य होता है, उसकी बाहरी सतह पे कुछ और लगे होते हैं, उन सबका अपना अपना एक विशिष्ट कार्य होता है। और तब जाकर हमें सेल ऑर्गन्स के बारे में पता चला और उसके विभिन्न कार्य प्रकाश में आए। तो बिल्कुल हम उसी के बारे में बात करेंगे। और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के आधार पर जब एक कोशिका की खोज हुई तो ये माना गया कि ये निम्न भागों की बनी होती है। तो यहाँ पर हमने आपको एक छोटा सा सेल का एग्जाम्पल बताया है। हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि जो सेल या कोशिका होती है वो किसी भी आकार की हो सकती है। तो यहाँ पर इस प्रकार से समझ लीजिए पोटैटो लाइक स्ट्रक्चर है कोशिका का। ये जो है कोई एक सेल है, ठीक है, और ये जो सेल के बाहर होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। हर एक सेल जो होती है एक इसके अंदर जो होता है लिक्विड होता है, अब वो लिक्विड तो ढुल सकता है ना, तो वो क्या होता है इसके बाहर एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है जिसको हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं, या हम कहते हैं, कहें मोटे तौर पे अगर हम कहें तो जो कोशिका होती है, हम इसको फिर से समझाते हैं, जो कोशिका होती है वो दो भागों से मिलकर बनी होती है। एक बाह्य पदार्थों से जो इसका एक्स्ट्रा सेलुलर मटेरियल है उससे बनी होती है, क्योंकि वो बाहर से अगर प्रोटेक्टेड वॉल से पैक होगा तभी तो सारे जो इसके अंदर लिक्विड है, अंग है, जो इसके सेल ऑर्गन है वो एक जगह पर रह पाएंगे, यानी कि एक सेल के अंदर रह पाएंगे। तो एक भाग ये हो गया, और दूसरा भाग जो होता है वो होता है जो दूसरा भाग वो होता है प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म क्या? तो ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है जो हमने आपको बना के बताई बॉर्डर, इसके अंदर का सारा और सब कुछ जो भी है सबको एक साथ बोलते हैं प्रोटोप्लाज्म। बहुत सिंपल है ना कि एक तो ये लेयर हो गई जिसको हम बोलते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर आवरण या बाह्य कोशिकीय आवरण, और एक अंदर इसके अंदर का जो लिक्विड हो गया पूरा, इसको टोटल को हम बोल रहे हैं प्रोटोप्लाज्म, या इसको कहा जाता है हिंदी में जीव द्रव्य। अब जो ये जीव द्रव्य होता है बाहर का तो ठीक है, है ना। अब यह जो प्लांट होते हैं उनके, उनमें इनके बाहर भी एक से, जो होती है प्रोटेक्टेड वॉल होती है जिसको सेल वॉल कहते हैं। अब जो प्रोटोप्लाज्म होता है वो भी दो भागों से मिलकर बना होता है। एक ये जो दिख रहा है आपको ये होता है न्यूक्लियस, केंद्रक, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है केंद्रक। और इसके अलावा जो सब कुछ है इसको हम बोलते हैं साइटोप्लाज्म या कोशिका द्रव्य, ठीक है। अभी हम आगे आपको बताएंगे। अब ये जो साइटोप्लाज्म है कोशिका द्रव्य, ये भी दो पदार्थों से बना हुआ, एक आपको दिख रहा है येलो टाइप के या इस प्रकार के, तो इनको हम कहते हैं सेल ऑर्गन। और ये जीवित होते हैं, इनका पर्टिकुलर अपना एक एक काम होता है, हम देखेंगे क्या इनका काम होता है। और इसके अलावा जो कुछ सब कुछ बच रहा है वो उसको हम बोलते हैं मैट्रिक्स या ह्यलोप्लाज्मा, और ये अजीवित होता है, ठीक है। सबके अपने अपने इंपॉर्टेंस होते हैं। इसके बाद न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में जो होता है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है। तो बिल्कुल ये हमारा बेसिक है किसी भी सेल का। अगर आपको ये चीज़ें पता है तो समझ लीजिए आपको इजीली सब कुछ याद हो जाएगा। ये जो है सब कुछ ये है हमारे सेल ऑर्गन से, ribosome, endoplasmic reticulum, nucleus, nucleolus, chromatin, Golgi body और पेरोक्सिसोम, वैक्यूल्स, सेंट्रोसोम, हम इनके बारे में सब कुछ डिटेल में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो बिल्कुल लगे रहिए, हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए अब हम इसको टेबल फॉर्म में देख लेते हैं कि structure of cell क्या है। तो कोई भी सेल है हमें पता है, हमने अभी आपको बताया दो भागों से मिलकर बनी हुई है, कौन-कौन से? आ, तो वो है आपका, एक तो है आउटर सेल शीट और एक होता है प्रोटोप्लाज्म। और प्रोटोप्लाज्म भी दो भागों से मिलकर बना हुआ है, एक होता है साइटोप्लाज्म, देन एक होता है न्यूक्लियस। अब जो साइटोप्लाज्म भी होता है दो भागों से मिलकर बना होता है, जिसको हम बोलते हैं मैट्रिक्स या ह्यलोप्लाज्म, और हम कहते हैं ट्रोफोप्लाज्म या सेल ऑर्गन। तो बिल्कुल हमें ध्यान रखना है कि कोई भी जो कोशिका है वो दो पार्ट से मिलकर बनी हुई है, हमको सबके बारे में पढ़ना है, अच्छे से जानना है। एक है आउटर सेल शीट जिसके अंदर की प्लाज्मा मेम्ब्रेन आती है और सेल वॉल आती है। दूसरा होता है प्रोटोप्लाज्म, ये दो पार्ट्स का सब बना होता है जिसको हम बोलते हैं कोशिका द्रव्य या साइटोप्लाज्म। तो हम आपको यही बोलेंगे कि आप इसका इंग्लिश वर्जन ही याद रखिए क्योंकि हिंदी से काफ़ी कन्फ्यूज़न होता है। और दूसरा होता है न्यूक्लियस। और जो साइटोप्लाज्म होता है ये, ये भी दो पार्ट से मिलकर बना होता है, एक होता है ह्यलोप्लाज्म और मैट्रिक्स और दूसरा होता है ट्रोफोप्लाज्म और सेल ऑर्गन। तो ये किसी भी सेल का बेसिक स्ट्रक्चर होता है। आइए तो अब हम इसके बारे में जानते हैं सब कुछ कि कौन चीज़ें क्या-क्या होती है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे प्लाज्मा झिल्ली से, या हम इसको कहते हैं सेल मेम्ब्रेन।
या बायोमेम्ब्रेन। तो हम बिल्कुल प्लाज्मा झिल्ली के बारे में बात कर रहे हैं, जिसको हम बोलते हैं, क्या कहते हैं, हम इसको कहते हैं सेल मेम्ब्रेन या हम इसको कहते हैं बायोमेम्ब्रेन। इसके दो नाम हैं, हमें दोनों याद रखने हैं। तो सभी कोशिकाएं, चाहे वो पौधे की हो, ठीक है, पौधे की हो, जंतु की हो या नग्न हो, तो सभी में चारों तरफ उसके एक अत्यंत पतली जीवित, बहुत ध्यान देने वाली बात है कि ये वाली जो झिल्ली है पतली भी है और जीवित भी है और अर्धपारगम्य है। अर्धपारगम्य मतलब ये सिलेक्टिव जो पदार्थ होते हैं उसको आने जाने देती है, पाई जाती है, जिसे कि क्या कहते हैं, प्लाज्मा झिल्ली कहते हैं, कोशिका झिल्ली कहते हैं, या हम इसको कहते हैं बायो झिल्ली, ठीक है। जो डैनियल और डेविडसन थे उनके अनुसार जो ये झिल्ली होती है तीन स्तरों की बनी होती है, ठीक है। ये कितने स्तरों की बनी होती है, तो ये इस प्रकार से तीन स्तरों की बनी होती है। जो बाहरी झिल्ली होती है वो प्रोटीन की बनी होती है, और जो बीच वाली, बाहरी और भीतरी दोनों झिल्ली प्रोटीन की बनी होती है, और जो बीच वाली झिल्ली होती है वो लिपिड की बनी होती है। बाहरी झिल्ली की जो मोटाई है वो बीस एंगस्ट्रॉम होती है, बीच वाली की थर्टी फाइव एंगस्ट्रॉम, और जो आंतरिक होती है उसकी भी ट्वेंटी एंगस्ट्रॉम होती है। और कुल मिलाकर अगर बात करें तो सेवेंटी फाइव एंगस्ट्रॉम जो होती है प्लाज्मा झिल्ली की मोटाई होती है। जो डैनियल और डेविडसन थे, ठीक है, उनके अनुसार हम हमने बता दिया आपको। प्लाज्मा झिल्ली जो होती है इसके आ, प्लाज्मा झिल्ली जो होती है इसकी संरचना के दो मॉडल दिए गए हैं। कौन-कौन से दो मॉडल दिए गए हैं तो वो हम देखते हैं। एक लैमिलर थ्योरी है और फ्लूइड मोज़ेक मॉडल थ्योरी है। हालांकि हमें इन थ्योरी के बारे में नहीं पढ़ना है, इतना डीप में हमें नहीं जाना है। तो ये प्लाज्मा झिल्ली की जनरल इंट्रोडक्शन था। अब अगर हम बात करें कि प्लाज्मा झिल्ली या प्लाज्मा मेंब्रेन के क्या काम है, तो सबसे बड़ी बात है, हमें पता है कि अगर ये नहीं होती कोशिका के आसपास तो कोशिका या जो सेल के अंदर जितना भी मटेरियल है सब एक कायदे से यूनिट में रहता ही नहीं, राइट। तो सिंपल सी बात है कि ये जीव कोशिका को एक निश्चित पहचान देती है, कोशिका को ये क्या करती है, एक आकार देती है, और उससे भी बड़ी बात है जीव द्रव्य को भारी आघातों से बचाती है और कोशिका की रक्षा करती है। क्योंकि हमें पता है कि ये सेल है, सेल के अंदर हमने पढ़ चुके हैं इसको कि ये क्या है होता है, इसके अंदर जितना भी समस्त पदार्थ है उसको हम बोलते हैं प्रोटोप्लाज्म, या हम इसको हिंदी में बोलते हैं जीव द्रव्य होता है। तो उसको भारी आघातों से रक्षा करती है और कोशिका को आकार देती है। ये कोशिका की पहचान को बनाए रखती है। अब आपको ये सेंटेंस हम आपको बताना चाहेंगे कि किस प्रकार से कोशिका की पहचान बनाती है प्लाज्मा मेंब्रेन। तो इस झिल्ली में पहचान की क्षमता पाई जाती है। अगर हम किसी जो कल्चर मीडियम होता है, हम संवर्धन माध्यम होता है, उसमें कई प्रकार की कोशिका को रख दे अगर, तो प्लाज्मा झिल्ली की पहचान शक्ति के कारण एक समान कोशिकाएं आपस में चिपक कर एक समान कोशिकाओं का गुच्छा बना लेती हैं।
ठीक है, तो ये इस प्रकार से कोशिका की पहचान बनाती है। सूचनाओं का संवहन करती है। प्लाज्मा झिल्ली जो विभिन्न हार्मोन तथा अन्य रासायनिक पदार्थ होते हैं उसके माध्यम से सूचनाओं का संवहन करती है। प्लाज्मा झिल्ली में विभेदकीय पारगम्यता पाई जाती है। तो विभेदकीय पारगम्यता पाई जाती है, इसका अर्थ है कि यह अपने अंदर से होकर विभिन्न पदार्थों को अभिगमन करती है। ठीक है, और यह कोशिकी गति एवं प्रचलन में सहायक होती है। तो ये प्लाज्मा झिल्ली के कुछ इंपॉर्टेंट काम हैं। अब हम बात करते हैं सेल वॉल की। हमने बाह्य कोशिकीय आवरण के अंतर्गत हम देख रहे हैं तो हमें प्लाज्मा मेंब्रेन और सेल वॉल देखना है। सेल वॉल की विशेषता यह है कि ये केवल प्लांट में ही मिलती है, राइट, प्लांट में ही मिलती है, एनिमल सेल्स में नहीं मिलती है। तो ये हमें याद रखना है। प्लाज्मा झिल्ली के चारों तरफ एक मजबूत आवरण होता है, निर्जीव पदार्थों से निर्मित होती है और विकसित पौधों में ये किसकी बनी होती है, ये सेलुलोज की बनी होती है। जब हम पौधों का क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं तो हम जो होता है एल्गी पढ़ते हैं, फंजाई पढ़ते हैं, जो बैक्टीरिया होते हैं, बैक्टीरिया में भी सेल, हालांकि बैक्टीरिया ना पौधे होते हैं ना प्लांट होते हैं, इनको एक अलग जगत मोनेरा में रखा गया है और इनमें भी सेल वॉल होती है, लेकिन उसकी जो सेल वॉल होती है वो जो होती है कार्बोहाइड्रेट या प्रोटीन की बनी होती है, ठीक है, ग्लाइकोइडो इंडोन की बनी होती है। और जो कवक फंजाई होती है उनकी जो सेल वॉल होती है वो काइटिन की बनी होती है। लेकिन जो हायर उच्च श्रेणी के पौधे होते हैं जो हम हमारे आसपास देखते हैं बेसिकली, वो जो उनकी सेल वॉल होती है सेलुलोज की बनी होती है, ये हमें जो है याद रखना है। अगर हम बात करें तो ये तीन स्तरीय होती हैं, ठीक है, ये भी तीन स्तरीय होती हैं। क्या होता है तो कोशिका भित्ति के निर्माण में इसके तीन स्तर हम आपको बता देते हैं क्या होता है। तो इसमें वन सेकेंड, एक होता है अंतराकोशिकी पदार्थ, एक स्तर होता है जो कि कैल्शियम पैक्टेट और मैग्नीशियम पैक्टेट से मिलकर बना होता है। फिर भी एक होता है प्राथमिक भित्ति, इसको बोलते हैं हम प्राथमिक भित्ति, ये हेमिसेलुलोज और सेलुलोज की बनी होती है। और एक होता है द्वितीयक भित्ति, ये भी हेमिसेलुलोज और सेलुलोज की बनी होती है। और जब कोशिका भित्ति का निर्माण होता है तो जब द्वितीय भित्ति में लिग्निन का जमाव होता है तो वो वुड बनाती है, और जब सुबेरिन का जमाव होता है तो वो कॉर्क का निर्माण करती है। अब हम बात करते हैं सेल वॉल प्रोटोप्लाज्म की। हम सेल के, हम आपको बता दें, हम सेल के स्ट्रक का जो है स्ट्रक्चर देख रहे हैं, जिसमें बाह्य कोशिका के आवरण में हम दो चीज़ों को देख चुके हैं, प्लाज्मा मेंब्रेन और सेल वॉल। और अब हम बात कर रहे हैं प्रोटोप्लाज्म या जीवद्रव्य की। अगर जीवद्रव्य की बात करें तो हम फिर से बताना चाहेंगे कि सपोज ये कोई सेल है और इसके अंदर जो इसके बाहर है, हमें पता है प्लाज्मा मेंब्रेन है, और अगर प्लांट है तो इसके बाहर जो है सेल वॉल है।
अब इसके अंदर का जितना भी मटेरियल है वो सब कुछ क्या है, उसको हम बोलते हैं जीव द्रव्य या प्रोटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म और प्रोटोप्लाज्म में कंफ्यूज नहीं होना है। तो जीवों की प्रत्येक कोशिका में जीवद्रव्य कला के अंदर एक प्रकार का मटमेला, ठीक है, ये जो लिखा है वो मटमेला लिखा है, ठीक है, एक प्रकार का मटमेला, आ, हर, आ, अरे इधर अर्ध मटमेला अर्ध पारदर्शक और चिपचिपा तरल जीवित पदार्थ होता है, जिसे कि हम क्या कहते हैं, जीवद्रव्य कहते हैं। और हक्सले एक साइंटिस्ट का नाम है, एक जीव विज्ञानी रहे हैं हक्सले, इन्होंने इसे जीवन का भौतिक आधार कहा है, ठीक है, इन्होंने इसे जीवन का क्या कहा है, भौतिक आधार कहा है। सर्वप्रथम जीवद्रव्य को कॉर्टी नामक वैज्ञानिक ने देखा था और इसके बाद डुजार्डिन ने इसको सारकोट कहा। डुजार्डिन जो कि फ्रांस के जीव विज्ञानी थे, इन्होंने इसको क्या कहा था, सारकोट कहा, तथा पुरकिंजे ने इसे जीवद्रव्य की संज्ञा दी। यह जो होता है, क्या होता है इसका कंपोजिशन एक्चुअल में, तो यह प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, एंजाइम तथा जल आदि पदार्थों का बना सुसंगठित तथा परिवर्तनशील जटिल कोलाइडी विलयन है। यहाँ पर जो ये कोलाइडी विलयन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये हमें याद रखना है, कोलाइडी विलयन ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोलाइडी विलयन होने के कारण क्या होते हैं, जो जीवद्रव्य में उपस्थित पदार्थ होते हैं कभी भी एक जगह पर बैठते नहीं है। कोशिका अगर मान लीजिए विश्राम की अवस्था में तो बैठते नहीं है, बल्कि उसमें निलंबित रहते हैं सॉल्यूशन में, जिससे कि कोशिका की हम कहें पहचान बनी रहती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और कोलाइडी होने के कारण, इसके कारण हम बता चुके हैं। अब जीवद्रव्य के भाग देख लेते हैं, तो हमें पता हम आपको बता चुके हैं कि प्रोटोप्लाज्म जीवद्रव्य दो भागों से मिलकर बना होता है, साइटोप्लाज्म या कोशिका द्रव्य हम कहें जिसको, और दूसरा होता है केंद्रक, ठीक है। अब साइटोप्लाज्म की बात करें तो हम आपको फिर से बता देते हैं कि सपोज ये कोई सेल है और सेल के अंदर है न्यूक्लियस, ठीक है। तो ये जो सेल है इसके बाहर तो हमें पता है क्या मिलेगी, प्लाज्मा मेंब्रेन मिलेगी, अगर वो प्लांट सेल है तो सेल वॉल मिलेगी, ठीक है। अब जो इसके अंदर का संपूर्ण पदार्थ होता है उसको हमने क्या कहा है, तो उसको हमने कहा है प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म that mean जीवद्रव्य। अब और न्यूक्लियस वाला पार्ट भी प्रोटोप्लाज्म का हिस्सा है, ठीक है। लेकिन साइटोप्लाज्म क्या होता है, तो जो न्यूक्लियस होता है, इतना इतना पार्ट जो होता है, केवल यही पार्ट जो होता है साइटोप्लाज्म कहलाता है, और न्यूक्लियस वाला पार्ट जो है साइटोप्लाज्म का हिस्सा नहीं है, इसको हम बोलते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म। अर्थात अगर हम बात करें कि प्रोटोप्लाज्म इक्वल टू क्या, तो प्रोटोप्लाज्म इक्वल टू हो जाता है साइटोप्लाज्म प्लस न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है, साइटोप्लाज्म प्लस न्यूक्लियोप्लाज्म हो जाता है। तो ये हमें ध्यान रखना है। तो बिल्कुल उसी प्रकार से है कि प्लाज्मा झिल्ली और केंद्र के केंद्रक के बीच में जो तरल रंगहीन पारभासी तथा समान की द्रव्य होता है, सामान्य द्रव होता है, उसको हम क्या कहते हैं, कोशिका द्रव्य साइटोप्लाज्म कहते हैं। और यह भी कोलाइडी तंत्र के रूप में होता है। और संरचना की दृष्टि से यह भी दो भागों का बना होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये दो भाग। ये एक होता है मैट्रिक्स, जिसको हम कहते हैं हाइलोप्लाज्मा, अर्थात जो साइटोप्लाज्म का लिक्विड वाला जो पार्ट है उसको हम मैट्रिक्स कहते हैं, उसका एक नाम हाइलोप्लाज्मा है। और दूसरा जो होता है सेल ऑर्गन्स होते हैं। सेल ऑर्गन्स को हम ट्रोफोप्लाज्म भी बोलते हैं। तो हाइलोप्लाज्म क्या होता है वो देख लेते हैं फटाफट। तो यह कोशिका का निष्क्रिय तथा जीवित भाग होता है जो उत्सर्जित संचित पदार्थों का बना होता है तथा इन पदार्थों को कोशिका अंतस्थ भी कहते हैं। अगर संचित पदार्थ हम कह रहे हैं का बना होता है तो उसमें क्या होता है, तो उसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और लिपिड होते हैं। और अगर हम बोल रहे हैं स्रावी भाग है तो उसमें क्या होगा, एंजाइम, हार्मोन और विटामिन होंगे। और अगर हम बोलें कि अपशिष्ट पदार्थ हैं तो उसमें क्या होगा, तो ये टेनिंग है। ओके, ये टेनिंग है, टेनिंग, इसको टेनिंग है, टेनिंग सुगंधित तेल, रेजिन और खनिज द्रव्य इत्यादि जो होते हैं इसके अपशिष्ट पार्ट होते हैं। देन इसके बाद हम सेल ऑर्गन की बात करते हैं। तो सेल ऑर्गन कौन कौन से होते हैं जो साइटोप्लाज्म में रहते हैं, तो माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड जिसको लवक कहते हैं, endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome, ribosome, centriole और माइक्रोबॉडीज, माइक्रोट्यूब्यूल्स और माइक्रोफिलामेंट, सीलिया और फ्लैजिला, वैक्यूल्स और केंद्रक। ठीक है, केंद्रक साइटोप्लाज्म में नहीं होता है, ये प्रोटोप्लाज्म का पार्ट है जो कि हमें पढ़ना है, लेकिन कहाँ कब ये हमें पढ़ना है नेक्स्ट वीडियो में, नहीं तो वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है, काफ़ी कंफ्यूजन होता है। हमने फिर से आपको बता दें, स्ट्रक्चर्स of cell हम देख रहे हैं, जिसमें कि आ, हमने आपको ये बताया था कि आ, जो सेल होता है, सेल क्या होता है, दो पार्ट से मिलकर बना होता है। एक वाला पार्ट क्या होता है, ये वाला जो पार्ट होता है इसको हम बोलते हैं आउटर सेल शीट, जिसमें कि हम जो है प्लाज्मा मेंब्रेन, ठीक है, प्लाज्मा मेंब्रेन और सेल वॉल पढ़ चुके हैं, ये आउटर शीट में है। प्रोटोप्लाज्म जो होता है इसको हम जीवद्रव्य कहते हैं, और जीवद्रव्य जो होता है दो पार्ट से मिलकर बना होता है, साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस। और साइटोप्लाज्म भी जो है दो पार्ट से मिलकर बना हुआ है, एक है हाइलोप्लाज्मा और एक है ट्रोफोप्लाज्मा सेल ऑर्गन। तो हम ये वाला पार्ट देख चुके हैं इस वीडियो में, ये वाला देख चुके हैं, साइटोप्लाज्म देख चुके हैं, न्यूक्लियस हमें बाकी है देखना।
ह्यलोप्लाज्मा हम देख चुके हैं कि इसमें संचित पदार्थ, उत्सर्जित पदार्थ रहते हैं। अब हमें जो है सेल ऑर्गन देखना है, तो ये कौन कौन से सेल ऑर्गन देखना है हम आपको बता चुके हैं, राइट, हम आपको ये बता चुके हैं। तो ये अब हम देखेंगे अगले वीडियो में कि हमें क्या-क्या पढ़ना है। हमें माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ना है तो इसको बिल्कुल हमें विस्तार से और आराम से अच्छे से पढ़ना है। बहुत सारे सेल ऑर्गन देखेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.